मित्रों मैं संदेश अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं और आज थंबनेल देख के आप समझी गए होंगे कि हम आज किस चीज की स्टेडी करने वाले हैं फ्रेंड्स आज ही के दिन 11 अगस्त 1961 को जो दादरा और नगर हेवेली एक हमारा केंदर शासित राज है वो भारत का एक अंग बना था भारत में उसका विले हुआ था तो मैंने आज की जब न्यूस सुनी तो मुझे लगा कि छोटी सी एक वीडियो उस पर मुझे बनानी चाहिए क्योंकि बहुत सरे लोग अभी दादरा और नगर हेवेली की लोकेशन को नहीं जानते हैं लोग बड़े-बड़े स्टेट्स को जानते हैं लेकिन इस छोटे से यूडियन टेरी-टेरी अर्था जो मारे केंदर शासित राज है इसकी लोकेशन को नहीं जानते हैं क्योंकि काफी कॉंप्लिकेटेड है यहां पर आप मैप में देख रहे हैं यही दादरा और नगर अवेली का है यह तो इंडिया का मैप है बगल में एक छोटा सा दादरा 2020 से दादरा और नगर अवेली और दमन और दियू दमन और दियू को भी अभी हम देखेंगे इन सब को मिला करके एक केंदर शासित प्रदेश बना दिया गया है जैसे पहले अलग अलग था दमन दियू एक अलग आपका केंदर शासित प्रदेश था और दादरा नगर अव टोटल इस समय यूनियन टेरिटिरीज की संख्या जब है वो इस समय आठ हो गई है तो चलिए अब हम लोकेशन देख लेते हैं फिरा मागे बात करेंगे इसमें अब हम लोकेशन देखेंगे दादरा और नगर हवेली की यह आपके सामने सबसे पहले इंडिया और इंडिया में यही रहा आपका दादरा एंड नगर हवेली यह रेड कलर से मार्क किया गया छेत्र है बहुत ही छोटा इसका एरिया है टोटल 491 किलोमेटर स्क्वाइर का इसका बुरा क्षेत्र है और इसमें दादरा एंड नगर हवेली साथ में बोलते हैं हम लेकिन यह जो आपको बड़ा वाला एरिया दिख रहा है इसमें जो मैं जूम कर रहा हूं यहां पे स्क्रीन पर आपके हो रहा होगा यह तो आपका नगर हवेली है इसके नाम में दो चीजें और यह चोटा वाला एक राउंड सा पार्ट है यहां आप देख रहे होंगे लिखा हुआ है दादर तो दादर है नगर हवेली हम दो दो चीज़े बोल साथ का चुब बॉर्डर है वही पर वही पर इसकी लोकेशन है अब चलिए हम लोग इसको देखी लिए हैं और मैंने आपको बताया ही है अभी कि 26 जनवरी 2020 से दमन्दिव और दादर नगरावेली एक यूटी हो चुके हैं एक यूडियों टेरिटरी बन गए हैं तो हम उन से लगा लगती लेकिन अब क्या है जब एक यूडियों टेरिटरी हो गई है तो इन सब की जो कैपिटाल हुआ उसकी राजधानी है दमन यह आपका दियू है और रॉपक आईलेंड के रूप में है यह और बमने इस इपासी में सोमनात आप देख करें गुजलात का मेरेंडrants से जुड़ा हुआ हुआ है यह पुल के माध्यम से और यह आपका दमन दमन इस साइड है काफी दूरी यह दोनों में और इस इंडिया के मैप में आप दोनों वो बिल्कुल सही देख रहे हैं वहां हो सकते हैं बहुत सारे लोग ना समझ पाए हूं लेकिन यहां राउंड राउंड किया गया रेड कलर से दमन और द्यूर और य विर्कुल बॉर्डर पे मतलब यह दादरा तो आपका पूरी तरीके से गुजरात के अंदर ही है लेकिन जो नगर हवेली है वो दोनों से सीमा बना रहा है उसका उपर वाला हिस्सा गुजरात से सीमा बना रहा है और उसका साहुत वाला साहुत वाला जो पार्ट है वो महा इतिहास पर बात कर लेते हैं दोनों और दियू हो चाए आपका दादरा नगरह वेलियो दोनों का इतिहास काफी मिलता हुलता है और पुर्तगाली शास्कों के अधिन ये दोनों ही छेतर रहे हैं ये चो आप बेजिंग देख रहे हैं और ऐसी बहुत सारी बिल्डिंग्स जैसे अब ये दूसरी एक बिल्डिंग है जब आप इन एरियास में जाएंगे दादरा नगरा वेली या दमन्दियू तो यहां पर आपको इस प्रकार के जो है ऐसी ऐसी बिल्डिंग्स देखने को मिलेंगी जो की काफी आपको वहां की ह इस्ट्री के बारे में जानकारी देंगी आपको लगएगा कि आप इंडिया से हटके किसी एक ऐसे छेतर में आए गए हैं बिल्कुल आपको अलगी फील आएगी वहां पे जिसका कि आप जो इन तस्वीरों में देख रहे हैं ये एक वहां का संभावता चर्च लग रहा है तो पूरी तरीके से इंफ्लूएंस लगेगा और ये आप वो मैसूस होगा कि कभी न कभी ये जो एरियाज हैं ये पुर्दगाली शासकों के अधीन में रहे हैं तो फ्रेंड्स इस अध्याय को हम ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे बस इसमें हम ही काना चाहेंगे कि कभी अगर आप वोने इरियाज में जाएं तो इन्हें छेतरों में जा सकते हैं और जो पुर्दगाली एक प्रभाव है वो अभी भी वहां के बिल्डिंग्स में वहां के रहन सेंड में कहीं न कहीं न कहीं वह जलक आपको देखने को मिलेगी तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं हम लोगों ने अच्छे से लोकेशन को भी समझा और थोड़ी बहुत हिस्ट्री की भी हम लोगों बाती की और इस वीडियो को जादा लंबा हम करेंगे नहीं चोटा सा टॉपिक था और थोड़ी सी हम लोगों को इस पर बात करनी थी अब आपका काम य आसी ही तक छोटे से वीडियो में हम जितनी इंफर्मेशन हो सके उतनी मैं आपको दूँ और फिलाल इसे द्याम इतना ही थैंक्यों फ्रेंट्स